नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज चौवालीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, आगे का जीवन इनका कैसा रहेगा और जीवन में कोई बड़ी परेशानी तो नहीं, स्वास्थ्य के रिगार्डिंग क्वेश्चन है और फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर जानना है। तो निश्चिंत रहें, आपने जो पूछा उसका तो आपको उत्तर मैं करूंगा ही, बाकी जो हथेली पर अच्छे खराब योग है उस विषय पर भी पूर्णतः चर्चा की जाएंगी। तो आपके सारे क्वेश्चंस का उत्तर आपको मिलेगा। तो पहले तो मैं अपने तरफ से कुछ चीज़ों को बताना चाहूँगा। इस ये हथेली जब मैंने देखा तो मुझे इस हथेली पर बहुत दमदार योग फील हुआ, बहुत ज़्यादा। ऐसी सूर्य रेखा ना बहुत ही कम केसेस में देखने को मिलती, बहुत बेहतरीन सूर्य रेखा। ऐसे व्यक्ति को बहुत कुछ मिलता है जीवन पर और कुछ दिक्कतें भी थी, उस विषय पे भी चर्चा की जाएंगी। बट स्ट्रांग सूर्य रेखा, क्विक लर्नर होते हैं ऐसे लोग। एक वर्ड में अगर मैं बोलूँ तो क्विक लर्नर और हिम्मत तो माइंड ब्लोइंग, गजब की। तो ये मैं दिखाऊंगा कहाँ पर क्या दिखा। दूसरी बुद्ध रेखा भी इनकी बहुत ज़बरदस्त है। तीसरी इनकी जीवन रेखा पर भी कुछ अच्छी स्थिति बनी हुई है। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण, पूरा देखिए। ये विदेश में है अभी। और सबसे पहले चीज़ तो ये मैं दिखाऊं आपको, तो इनकी बुद्ध रेखा, स्ट्रांग बुद्ध रेखा, स्ट्रांग बुद्ध रेखा ऐसे में बिजनेस प्रोस्पेक्टस ये बहुत बेहतरीन मानी जाती है। सूर्य रेखा इनकी यहाँ से प्रारंभ हुई है और स्ट्रांग सूर्य रेखा जबरदस्त एंड तक, ये बेहतरीन योग में से एक है। ये इनकी फेट लाइन है, इसका मैं चर्चा कर दूंगा। ये इनकी फेट लाइन है जो कि यहाँ तक रुकी और फिर यहाँ से आगे मिट गई। फिर इनके तकरीबन थर्टी सेवन ईयर्स इनकी फेट लाइन बहुत स्ट्रांगली चली। तो ये तो इनकी फेट लाइन थी। ये कुछ अच्छे इंडिकेशंस के विषय में चर्चा किया जा रहा है। दूसरी इनकी प्रोग्रेस लाइन, जो कि ये भी बहुत ही अच्छे अमाउंट में बनी हुई थी, कुछ डिस्ट्रैक्शन भी थे तो उस विषय पर भी चर्चा किया जाएगा। ये इनके हथेली पर कुछ बेहतर योग थे। इनकी देखो तो सैटर्न, सैटर्न माउंट पे बड़ा सा ट्रायंगल बना हुआ है और दूसरी ही केस में यहाँ पर से एक हल्का सा अगर आप फील करें तो यहाँ भी एक ट्रायंगल है, इसका भी विचार किया जाएगा, इसके यहाँ पर से भी। इस सारे के जो इनके फल मिलते हैं जीवन पर उस पर विचार किया जाएगा। और प्रॉपर्टी के काफ़ी अच्छे योग, काफ़ी अच्छे। तो ये बेहतरीन योग इनके हथेली पर है और इसके फल के बाद पूरा पूरा चर्चा करूंगा मैं। अब मैं इनका थोड़ा प्रश्न को सुनता हूँ और इस सूर्य रेखा को लेकर कंफ्यूजन में ना रहिएगा। यहाँ से ये सूर्य रेखा चली है और यहाँ से इनकी फेट लाइन है, तो ये दोनों सूर्य रेखा इतनी बड़ी सूर्य रेखा नहीं है, ये अलग अलग है। ये चीज़ दिख गया आपको। तो ये था इनका कुछ पॉजिटिव योग। अब इनके सवाल को सुनता हूँ, आगे का जीवन इनका मेनली कैसा रहेगा। फिलहाल इनकी फोर्टी फोर ईयर्स कंप्लीट होने वाली है।
तो अभी जो मैं आपकी हथेली देख रहा हूँ तो 44 अभी आपकी 44 ईयर्स की एज है। वहीं पर से अगर मैं इनका एज 44 निकालूं तो तकरीबन इनका एज यहाँ पर से, यहाँ पर से तकरीबन इनका एज निकल गया। तो ये अभी आपका जीवन एकदम स्मूथली कट गया, निकल गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी क्या है ना, अर्लियर दिक्कत था आपको, यहाँ पर तकरीबन 43 माल का दिक्कत था, तो एक प्रोग्रेस लाइन भी थी तो पता नहीं चला होगा। तो 44 की आपकी आयु निकल, आपकी 44 की आयु के बाद कोई विशेष डिस्ट्रैक्शन नहीं है, आपकी हथेली पर जीवन रेखा एकदम पूर्ण है, तो दीर्घायु सेंस में आ रही है। अर्लियर भले ही तकलीफ आपको आया हो, ये तो आया ही होगा, एक 36 में बहुत बड़ी दिक्कत थी, बहुत बड़ी, तो इसका मैंने पुष्टि भी किया तो वो थी, उसके बाद से फिर दिक्कत नहीं है और ये इनकी 44 के बाद स्थिति अच्छी है। और फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर भी इनका क्वेश्चन था, आयु तो यहाँ से आपकी दीर्घायु आ रही है, दूसरी मंगल रेखा भी प्रधानतम अवस्था में है, तो इस केस में आयु में विशेषतम कोई दिक्कत नहीं आती है। और 44 के बाद बेसिकली इनकी फेट लाइन भी काफ़ी स्ट्रांगली बन के आगे चल रही है, तो फेट लाइन का भी इनका साथ मैं देख पा रहा हूँ। अगर सटीकता में दिखाऊँ तो यहाँ पर से देखो तो एक फेट लाइन यहाँ पर से आ गई, फिर यहाँ पर से दूसरी फेट लाइन निकल गई, यहाँ पर से आगे चली गई, यहाँ पे देखो तो फिर फेट लाइन का दिक्कत नहीं है। यहाँ पर से भी देखो तो विदेश में तो विदेशी धरती से धन लाभ के लाइन तो थे ही, वो तो कंफर्म बेसिस पे मैं देख पा रहा हूँ, इसमें तो कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये इनका कुछ था कि फाइनेंशियल कंडीशन को लेके और स्वास्थ्य को लेके। देखिए जैसे आपकी मंगल रेखा और आपकी जीवन रेखा बता रही है, तो इस केस में स्वास्थ्य तो काफ़ी उम्दा रहता है, इसमें तो कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है। और स्वास्थ्य में अर्लियर कोई दिक्कत आई होंगी, वो चीज़ें भी मुझे दिखी और क्यों दिखी, कैसे दिखा, उस पर भी चर्चा करूंगा। और दूसरी इनकी जो फेट लाइन आगे भी दिख रहा है हमें, जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया, तो कहीं ना कहीं ये आपकी स्मूथनेस को दर्शा रही है। अब उतना टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, जो आपको कष्ट देखना था आपने देख लिया, अब आपको आगे का जीवन एकदम मस्ती से जीना है और एकदम काम करते रहिए। बेहतरीन बुद्ध रेखा है और एक्टिवेटेड बुद्ध रेखा है, तो बिजनेस में आपको काफ़ी तरक्की होगी। स्टेप बाय स्टेप आप आगे बढ़ेंगे, हमारी बात को याद रख लेना। अभी जिस कंडीशन में आगे और इससे भी ज़्यादा आप बढ़ोगी। पहला क्वेश्चन तो ये था। दूसरा अभी क्या है ना, अभी इनके मैं पाम का आंसर्स करूंगा, वहाँ पर से जो इन्होंने पूछा वो तो बताया ही जाएगा और जो इन्होंने नहीं पूछा वो भी बताया जाएगा। तो फिलहाल मैं अभी आपका स्वास्थ्य भी ठीक देख रहा हूँ, आगे की आयु भी ठीक देख रहा हूँ और भाग्य का साथ भी देख रहा हूँ। तो स्टेप बाय स्टेप आपकी तरक्की होते हुए नज़र मुझे फ़िलहाल के कंडीशन के हिसाब से आ रही है। और एक प्रॉपर्टी के योग थे वो 42 से बेसिकली एक्टिवेट थे, उसके बाद तो इनकी प्रॉपर्टी बननी ही थी, वो बनी भी, और आगे एक और प्रॉपर्टी आपके बनने के चांसेस हैं, तो वो सडन हो जाएगा। मैंने इनसे कहा भी कि वो सडनली हुआ होगा आपके जीवन पर, तो इन्होंने कहा जी हाँ वो सडनली ही हुआ था। तो वो चीज़ें मुझे आपकी हथेली बखूबी दिखा रही है।
तो ये मूलतः दो मेनली इनका क्वेश्चन था। तीसरा अभी क्या है ना, पूरा पाम का एनालिसिस करूँगा और फिर सारी स्थितियों को अच्छे तरीके से क्लियर करूँगा। तो पहले तो इनकी देखिए, इनकी थंब स्ट्रांग व्यक्तित्व स्ट्रांग व्यक्तित्व, ये लोग काफ़ी स्ट्रांग है, यवा आकृति है, जब इनको सपोर्ट चाहिए इनको सपोर्ट भी मिल जाएगा, और इच्छा शक्ति तर्क शक्ति दोनों ही प्रबल, अपनी सम्मान की रक्षा कर पाएंगी। और इसमें तो कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है, आपकी इच्छा और तर्क शक्ति ज़बरदस्त है, पर्सनैलिटी काफ़ी बोल्ड, ये लोग किसी भी मुसीबत से बाहर निकलने की ताकत रखते हैं। दूसरा इनकी देखो तो स्क्वायरिस है, तो मध्यम एज का सफलता मूलतः मिलती है, स्क्वायरिस पाम है, और ग्रहों में स्ट्रेंथ है मूलतः, तो राज्यों कारक अवस्था है, तो राज्यों कारक का फल मतलब जीवन कंफर्ट में तो बीतना ही है, इसमें तो किसी प्रकार का संदेह वाली बात नहीं है। और गुलाबी पाम में धन को तो अट्रैक्ट करती ही करती है। उसके बाद फिंगर की तरफ चलता हूँ, तो यहाँ पर से एक गैप है, तो थोड़े पैसे खर्च होंगे आपके, और थोड़ा सा ये लाइंस जो है ना आपको थोड़ा सा शाई नेचर का, किस केस में घुलने मिलने में कोई परेशानी नहीं है, ये थोड़ा सा ना अपनी बातों को लोगों से शेयर नहीं करते, और अपनी बातों और अपनी कष्ट, तो इनके जो कष्ट भी होंगे ये कोशिश करेंगे पहले बर्दाश्त करने का। अब जब बर्दाश्त से बाहर कोई चीज़ हो जाए तो इंसान तो उसको बताता ही है, बोलता भी है, तो बर्दाश्त से बाहर होने के बाद ही इस चीज़ का ये जिक्र करेंगे या बोलेंगे, ऐसे ये लोग कंट्रोल करना चाहती हैं जितना भी कष्ट हो जाए। तो पहला चीज़ तो ये था। दूसरा अगर मैं देखूँ तो इनकी बृहस्पति की फिंगर, तो ये थोड़ी सी बड़ी जा रही है, तो ऐसे लोग लीडरशिप क्वालिटी का इनमें एक रहती है, कोशिश करते हैं कि जो भी करूं अपने दम पे करूं, घर भी चलाऊं तो अपने दम पर चलाऊं, मतलब ये लोग बेसिकली मैनेजिंग का काम करना चाहते हैं और बिजनेस भी करते हैं तो अपने सेल्फ बिजनेस ये कर सकते हैं और सक्सेस को भी पाते हैं। दूसरा इनकी सैटर्न, तो इनकी सैटर्न क्या बता रही है, सैटर्न रेखा इनकी लंबी है, तो ये आपकी मेहनत को इंडिकेट कर रही है, काफ़ी मेहनती है आप और मेहनत करना आपको बेसिकली पसंद भी है। और दूसरा इनकी देखो तो खड़ी लाइन, तो ये आपकी अच्छाई की सूचक है, ये आपको काफ़ी अच्छा एक नेचर प्रदान कर रही है, लोगों के प्रति अच्छी भावना है आपकी, और ये तो एक बहुत अच्छी चीज़ है, और इसमें ग्रहों का फल मूलतः मिल पाता है। फिर इनकी सन, सन फिंगर पर एक डिस्ट्रैक्शन था, एक मोल था, ये मोल आपको थोड़ा हिम्मत में कमज़ोर करता है, बेहतरीन सूर्य रेखा है, नो डाउट, इसका फल तो मिलना ही है, लेकिन ये मोल क्या करता है ना, सूर्य आपको हिम्मत को दर्शाता है। कभी कभार कुछ फेज़ आपके जीवन पे ऐसा आएगा, ये तकरीबन आपके अर्ली फेज़ में भी होता है और हो सकता है तीस से चालीस वर्षों के बीच में भी होता है। थोड़ा इंसान अपने हिम्मत को कमज़ोर फील करता है, थोड़ा डिलेमा या फिर कह सकते हो थोड़ा सा टेंशन में जाता है, थोड़ा सा असमंजस की स्थिति में रहता है। थोड़ा ये लोग उस समय ये भी हो सकता है ना कि मतलब आपको पता नहीं चलेगा, आप एकदम शौक में रहोगी, एकदम शौक में रहोगी, एकदम कहने का सेंस है ये कि आपको सुध बुध नहीं रहेगा, समझ रहे हैं ना। तो दुविधा, आपको असमंजस की स्थिति या कमज़ोर वाली स्थिति या मोह खत्म हो जाएगा जीवन से, डिप्रेशन वाली स्थिति, ये सब कुछ इंडिकेशंस ये मोह दर्शाता है। तो चलिए, ये तो आपका फेस खत्म हो चुका है बेसिकली, अब इसका चर्चा नहीं करते। बुध फिंगर भी छोटी है तो प्रारंभिक समय में लापरवाही तो होगी ही होगी, और ये बुध फिंगर छोटी थोड़ी आपकी डॉक्यूमेंटेशन में कमजोरी को भी इंडिकेट करता है। ये तो करता ही करता है, साथ साथ लापरवाही भी इंडिकेट करता है। और दूसरी कहीं ना कहीं डिसीजन मेकिंग इसमें भी काफ़ी इफेक्ट करती है। तो अर्लियर कोई समस्याएं हुई होंगी तकरीबन आपके फोर्टी ईयर्स तक, जिसमें डिसीजन मेकिंग में आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन वो फेज भी आपका जा चुका है। अब उसके बाद की दिक्कत नहीं थे, इसलिए अब उसके विषय में सोचने की आवश्यकता भी नहीं है। जो हो गया सो हो गया। अब क्या है ना, अब आगे का देखिए आगे आपका कैसा है। दूसरी अगर बृहस्पति की मैं बात करूं तो ये ब्रॉड है। ऐसे लोग ऐसे ही बहुत समझदार होते हैं, इसमें तो कोई संदेह ही नहीं है। कुछ लाइन्स है तो परोपकार वाले कार्य करो, काम करोगी आप। और दूसरा इनकी हार्ट लाइन जो आपकी जुपिटर तक गई है, क्योंकि बृहस्पति काफ़ी प्रधानतम अवस्था में है, तो इस हार्ट लाइन का बेसिकली कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं आएगा, लेकिन फिर भी 25 से 33 वर्षों के बीच में कोई ना कोई प्रकार की पारिवारिक टेंशन्स या किसी के बातें ऐसी बोल दी गई आपको जो आपको थोड़ा सा सोचने पर मजबूर करती है हो। तो ये कुछ बातें ये लोग थोड़ा ज़्यादा माइंड करते हैं, ईगो हर्ट वाली प्रॉब्लम इस केस में रहती है। तो जो आपके संबंधी है, सगे संबंधी है, उनसे थोड़े रिलेशन खराब होने के इंडिकेशंस को भी ये दर्शाती है। फिर देखिए इनके बृहस्पति, बाकी इनके बृहस्पति ब्रॉड है, पारिवारिक सुख इनको मिलेगा, दाम्पत्य जीवन का सुख मिलेगा, इससे बच्चे होंगे और इनके बच्चे कुछ अच्छा कार्य करेंगे। इन सबों में कोई दिक्कत वाली विशेषतम बात नहीं है, लेकिन जो प्रॉब्लम था उसके विषय में चर्चा किया गया। और बृहस्पति अच्छा हो तो अपने कार्य क्षेत्र को आप बढ़ा भी पाती हैं, इसमें भी कोई संदेह वाली बात नहीं है। कुछ हल्के से स्क्वायर्स वगैरह बनते हुए भी नजर आ रहे हैं। ये, ये कंप्लीट होगी तो ये आपको काफ़ी बेनिफिट देगी। फिलहाल ये फॉर्मेशन स्टेज में है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती और मेहनत का फल इनको मिल जाएगा सिक्सटी परसेंट के अराउंड। और सैटर्न पर, सैटर्न पर कुछ अच्छे योग बन रहे हैं। ये कुछ आपकी लाइन्स है जो कि जीवन के लास्ट पीरियड में आपकी रॉयल्टी की सूचक बन रही है। जीवन मूलतः स्मूथली कटता है और चूंकि आपकी सन की तरफ एक मुड़ती हुई फेट लाइन थी तो इस केस में विदेशी धरती से धन लाभ या विदेशी सेटलमेंट को भी इंडिकेट करती है। तो वो कहीं ना कहीं ये विदेश में है और ये काफ़ी अच्छे से है, तो वो ये आपकी फेट लाइन दर्शा रही थी और आपको लाइफ लॉन्ग आपको इसका साथ मिलेगा, विशेषतम दिक्कत नहीं आएगी। एक ट्रायंगल बन रही है फेट लाइन के साथ ही, तो विदेश में ये घर भी खरीदने के योग को इंडिकेट कर देती है। जैसे कि आपकी जीवन रेखा पर बनने वाला ट्रायंगल घर के सुख को दर्शाता है, वैसे ही विदेश में घर के योग के लिए आपको ट्रायंगल आपके फेट लाइन पर बने तो वो भी देते हुए नजर आता है। फिर देखिए इनके तले पर यहाँ पर से भी एक ट्रायंगल बन रहा है, तो ये भी कहीं ना कहीं आपको पामिस्ट्री में इंटरेस्ट को भी जगाता है ये लाइंस, और आपको घर वर के योग भी दर्शा देता है। तो मूलतः आपकी आयु जो आपकी है वो भी अच्छी जीवन रेखा से आ रही है। दूसरी फेट लाइन से आपकी जो कंफर्ट है वो भी चीज़ें एकदम साबित हो रही है। यहाँ पर से देखो तो एक फेट लाइन ऐसे भी चला है और दूसरा एक सीधा सीधा भी अमाउंट में है, तो विशेषतम कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर से एक हल्का सा स्क्वायर बनता हुआ नजर आ रहा है, तो ये प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग अच्छे सुख को इंडिकेट कर रही है।
अब देखो तो लाइन ऑफ एजुकेशन वो भी इनकी बन रही है, काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर से भी हल्का सा है, तो कहीं ना कहीं आपकी बेसिक नॉलेज की आपको काफ़ी अच्छी समझ होगी। और सूर्य आपका थोड़ा शिफ्ट है, सूर्य बुध का शिफ्टनेस है, मध्यम स्तरीय सूर्य है, तो नेम फेम तो ऐसा व्यक्ति को चाहिए होता है, ये लोग पाते भी हैं। और दूसरा आपकी बुध भी प्रधान है, तो ये बुध फिंगर के छोटी होने के बावजूद भी इसके इफेक्ट आपको अच्छे मिलेंगे। सूर्य अगर इस जैसी इनकी सूर्य रेखा है ना, इस केस में अगर सूर्य बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता ना, अभी है नहीं, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, मीडियम में है, तो इसके फल और ही कुछ देखने को मिलते हैं। बट कोई नहीं, ये आपको बहुत ही अच्छा फल देगा, नहीं सौ तो अस्सी रुपये तो ज़रूर देगा। तो कहीं ना कहीं ये सूर्य रेखा आपको बहुत ज़्यादा नेम फेम और आपको चाहिए भी वो, और एक आपके पति के संपत्ति का अच्छा साथ एक फर्स्ट बनता हुआ नजर आ रहा है। तो इस केस में पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ और अपने कर्मों से अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मिलती है, तो विदेश में भी आपको काम को जाना जाएगा और आप काफ़ी आगे बढ़ोगे, नो डाउट। सूर्य रेखा बहुत बेहतरीन है, कोई भी ये कार्य करेंगे उसमें काफ़ी एक्यूरेसी और एक सोर्स ऑफ इनकम बनी रहेगी। और फिर देखो तो इनकी बुद्ध रेखा, यहाँ पर से भी एक बुद्ध रेखा बहुत स्ट्रांगली चली, तो बिजनेस में तो तरक्की है ही, और ये बेहतरीन बुद्ध रेखा में से एक है, बेहतरीन। ये कहीं ना कहीं आपको बिजनेस प्रॉस्पेक्टस से काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। और दूसरी आपकी सूर्य रेखा भी यहाँ से अटैच्ड हो रही है, तो कुछ ना कुछ आपका कार्य तो होगा ही होगा। और एक रेखा इनकी यहाँ से कटते हुए सूर्य पर जा रही है, ये थोड़ा सा ना आपको चलते चलते कुछ डिस्ट्रैक्शंस को इंडिकेट करती है। जैसे क्या होता है ना कि आप कोई अच्छा कार्य कर रही हो, किसी अच्छे पाथ पे चल रही हो, एकदम से माइंड आपका हो जाएगा चलो भी नहीं करती, छोड़ दो जाने तो। लेकिन ये मूलतः अर्ली एज में ही होती है, उसके बाद से इसके कोई दिक्कत नहीं आते हैं। बाद बाकी सूर्य रेखा दो दो है तो बैठे बैठाए भी पैसा, पैसे आने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। बुद्ध भी अच्छी है, खड़ी लाइंस बुद्ध पे है, तो ये बेसिकली आपकी बुद्धि की सूचक है। इतनी बुद्धि है कि आप अच्छे से पैसा वैसा कमा लो और खुश रहो। फिर देखिए इनकी मंगल, तो मंगल ठीक है मध्यम स्तरीय है, तो ये लोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी रहती है, किसी भी बड़े रोग से निकलने की क्षमता, और सबसे बड़ी बात है रिकवरी की क्षमता और लोग रोगों से लड़ने की क्षमता, इसमें भी ये लोग काफ़ी माहिर होते हैं। ये लोग काफ़ी स्ट्रांग होते हैं शारीरिक स्थिति में भी और मानसिक स्थिति में भी। और सबसे बड़ी बात है, अब आप पूछोगे गुरुजी मैं तो स्ट्रांग हूँ बट मुझे तो बीमारी हो गया। मैंने पूछा आपको बीमारी हो गया, ठीक है मैंने मान लिया। दूसरा, उस बीमारी से रिकवर कितना दिन में करता? आप ही से पूछा मैंने एक क्वेश्चन, आपने मुझे कहा कि पाँच दिन में। मैंने पूछा आपने कितना दिन में किया, तो आपने मुझे कहा दो दिन में। तो अब आपको समझ में आ गया डिफरेंस। तो ये कोई ज़रूरी थोड़ी है कि मंगल अच्छा हो तो आपको कुछ होगा ही नहीं, होगा। अगर आपके हथेली पर उसके योग बने तो वो भी होगा, लेकिन रिकवर जल्दी कर जाओगे, कहने का संबंध ये है। फिर देखिए इनके हथेली पर मंगल पे कुछ लाइंस है, तो ये भी थोड़ा सा परेशान, परेशानी इंडिकेट करती है अर्ली फेज में, जैसे पारिवारिक टेंशन, कोई धोखा मिलना, ये सब नॉर्मल सिम्टम्स होता है इसका।
फिर देखिए इनके तली पर चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा, स्ट्रांग आपकी व्यक्तित्व का परिचय करा रही है। विदेशी धरती से धन लाभ ऐसा चंद्रमा तो कर ही देता है। कुछ डिप्रेशन के योग थे, फिलहाल ये हल्के हो रहे हैं। इसमें दो केस होता है, या तो व्यक्ति अर्लियर डिप्रेशन में होगा वो मिट रहा है, या तो आगे डिप्रेशन आने वाला होगा। तो बेसिकली वो कहाँ से पता चलता है? वो आपकी राहु लाइन से पता चलता है। तो ये अर्लियर डिप्रेशन में थे, वो बातें कही भी गई थी हमारे द्वारा फ़ोन पर, और अब आगे दिक्कत नहीं है क्योंकि ये मिट रही है। दूसरी यात्राओं के अच्छे योग है, तो बेसिकली ऐसे लोगों का यात्रा वगैरह होता है, विदेश विदेश का भी होता है। और चंद्रमा प्रधान हो तो रेस्टोरेंट वगैरह से जुड़ा हुआ कार्य कर सकती है, ब्यूटी प्रोडक्ट से जुड़ा हुआ कार्य कर सकती हैं। और आपकी शुक्र भी आपकी ठीक मैं देख पा रहा हूँ मध्यम स्तरीय, तो यहाँ से लग्जरी का सुख आपको मिलेगा। और दूसरा ब्यूटी प्रोडक्ट्स, रेस्टोरेंट, इन सब के कार्य में आपको बेनिफिट भी ये चीज़ें दिखा देती हैं। फिर देखिए इनके तली पर फिश, तो केतु माउंट पे एक फिश है, ये आपके आकस्मिक धन लाभ और ये तकरीबन जीवन रेखा के साथ है। तो कहीं ना कहीं कोई बड़ी परेशानी भी लाइफ में आए तो वो फिश आपको बचाता है और जीवन रेखा के बल को इंक्रीज करता है। और कुछ शुक्र पे आपके स्क्वायर्स वगैरह बने हुए तो प्रॉपर्टी तो बनने ही थे, लग्जरी का तो आपका जीवन होना ही था। और शुक्र प्रधान रहने के बाद लाइफ लॉन्ग ऐसे भी लग्जरी के रिगार्डिंग टेंशन नहीं रहती। और स्क्वायर्स रहने के बाद अगर आप शुक्र क्षेत्र से जुड़ा हुआ कार्य करें, चाहे वो व्यापार करें, चाहे वो ब्यूटी प्रोडक्ट्स का कार्य करें, चाहे इसके जुड़ा हुआ और भी जो भी कार्य आप करें, तो आपको इसके रिगार्डिंग काफ़ी अच्छे बेनिफिट देखने को मिलते हैं। और शुक्र प्रधान होने के बाद हस्बैंड का काफ़ी अच्छा साथ और कुछ टेंशन के लाइन थे वो नॉर्मल है, बहुत बड़ी नहीं है। बेसिकली इन लोग का शुक्र अच्छा है तो जीवन ऐसे ही स्मूथली निकल जाता है। कुछ प्रॉब्लम्स भी आए फिर भी ये लोग अच्छे से झेल लेती है। फिर कुछ मनी की लाइनें बनी हुई है, लग्जरी तो सुख आपको मिलेगा ही मिलेगा। दूसरा मंगल प्रधान है तो ये भी कहीं ना कहीं आपके एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है। कुछ स्क्वायर्स वगैरह बने हुए हैं तो प्रॉपर्टी के सुख को ये भी दर्शाता है। फिर देखिए इनके तली पर मंगल रेखा, ये तो ज़बरदस्त है। ये मंगल रेखा ना आपको बहुत ज़्यादा आयु में आयु शक्ति प्रदान कर रहा है और ऐसे में दीर्घायु बनती ही बनती है। अगर कोई बड़ी प्रॉब्लम आ भी जाए फिर भी व्यक्ति रिकवर करते हुए नजर आता है। स्ट्रांग मंगल रेखा आयु दीर्घायु ये सेंस में डिनोट कर रही है। दूसरा इनकी जीवन रेखा भी अच्छी है, तो ये कहीं ना कहीं 45 के बाद तो बहुत अच्छी, उसके पहले दिक्कत थी भी चर्चा करूंगा मैं। तो ये 45 के बाद आपके जीवन में दिक्कतें नहीं विशेषतम दिख रही है हमें, और अपना केयर करें, ये आपकी जीवन रेखा अच्छी मुझे समझ में आ रही है। अर्लियर कुछ तरक्की के योग थे, कुछ एक तकरीबन 22 में, में हल्की फुल्की प्रॉब्लम थी और एक तकरीबन आपके छब्बीसवें में, ये तकरीबन आपके बीसवें में छब्बीसवें में कुछ प्रॉब्लम थी और ये तकरीबन आपके थर्टी सिक्स थर्टी सेवन में बड़ी प्रॉब्लम थी। लेकिन वो प्रॉब्लम से आप निकल गई होंगी क्योंकि वहाँ पर से एक बड़ी प्रगति के योग भी थे। तो प्रॉब्लम्स तो आई ही होगी, लेकिन सपोर्ट करने के लिए बहुत से लोग आगे होंगे और कंटिन्यू प्रोग्रेस रेखा बनी हुई थी, तो वो निकलने के इंडिकेशंस थे। एक फोर्टी में भी थी, तो ये प्रॉब्लम्स से निकलने का योग था। फोर्टी फोर के बाद तो बेसिकली इनकी फोर्टी फोर फोर्टी फाइव के बाद तो ख़त्म ही हो गई ये कहानी। और ये इधर से कुछ लाइन्स ऐसे बने हुए हैं, तो ये बेसिकली आपकी स्मूथनेस को दर्शाती है, विदेशी धरती से धन लाभ को दर्शाती है। यहाँ से जीवन रेखा स्मूथ है तो कष्ट तो काफ़ी देखा आपने, चूँकि ये राहुल लाइन बहुत स्ट्रांग था, लेकिन उस कष्ट से अभी आपका निवारण होते हुए दिख रहा है हमें।
क्या होता है ना, जब आपकी राहु लाइन रहती है और साथ साथ प्रोग्रेस लाइन भी रहती है तो कष्ट तो नो डाउट राहु लाइन से आ ही जाता है, लेकिन प्रोग्रेस लाइन उसको बचाव करता है। फिर इनकी माइंड रेखा, इनकी माइंड रेखा चंद्र से गई हुई है तो कितना बड़ा भी प्रॉब्लम आ जाए, इंसान टेंशन लेता है, सोचता है, लेकिन अगले ही पल फिर एकदम से संतुलित होते हुए नजर आते हैं। और कुछ लाइंस ऐसे बनी हुई थी, ऐसे ऐसे ये कुछ यात्राओं के लाइन्स और बेसिकली यात्राएं वगैरह चलती हैं इस केस में। माइंड रेखा स्ट्रांग है, हार्ट लाइन थोड़ा इमोशनल है तो फैमिली से प्यार करने वाली, और थोड़ा हार्ट लाइन दो दो तीन तीन लाइन बन जाए तो व्यक्ति थोड़ा दिल का कमज़ोर हो जाता है। कभी कमज़ोरी तो हुई होती है, लेकिन फिर फोर्टी के बाद कितना दिन कमज़ोर। अब आप मारते रहो मारते रहो मारते रहो पत्थर पर भी, या फिर रस्सी ही घींचते रहो पत्थर पर, तो निशान पड़ जाएगा। तो निशान क्यों पड़ता है? अब वो रस्सी ने सोच लिया कि ये मेरा कार्य है, ये मुझे करना है, इसलिए वो निशान पड़ गया। अब इंसान क्या है ना, कितना दिन इमोशनल, कितना दिन टेंशन, व्यक्ति का एक फेज आता है लाइफ पे, आप सोचता है कि अब मुझे ताकतवर बनना पड़ेगा, तो वो फिर आगे चल के ताकतवर बन जाता है। अगर आपकी हार्ट लाइन की स्थिति एक जैसे ही रह जाएगी ना, तो मान लो आपको ये चीज़ फील हो जाएगा कि मेरी क्या है ना, मेरी तो इमोशनल नेचर है, भले एक साल फील ना हो, बी दो साल फील ना हो, दस साल फील ना हो, बीस साल फील ना हो, थर्टी ईयर्स फील ना हो, लेकिन थर्टी फाइव में आपको फील होगा कि अब तो ये मुझे लाइफ लॉन्ग झेलना है। फिर आप स्ट्रांग बनते हुए धीरे धीरे नजर आते हो और उसके इंडिकेशंस आपके जीवन रेखा से स्मूथली नजर आती है। तो कोई दिक्कत नहीं है, अब स्ट्रांग हो आप, कोई परेशानी वाली बात नहीं, रूटीन को फॉलो करने वाले हो, उसको आप करोगी भी। फिर देखिए इनकी भाग्य रेखा, इनकी भाग्य रेखा स्टार्टिंग से तो ठीक थी, यहाँ से फिर थोड़ी डैमेज हो गई थी, लेकिन उसको कवर अप करने के लिए सूर्य रेखा था, लेकिन फेट लाइन और सूर्य रेखा में डिफरेंस है। तो ये फेट लाइन यहाँ से दिक्कत थी, तो तकरीबन कुछ दिक्कत से आई होंगी। फिर थर्टी सेवन के बाद आपकी एकदम स्ट्रांग थी, तो दिक्कतें वैसे विशेषतम नहीं आई होंगी, लेकिन जो फल मिलना चाहिए फेट लाइन एकदम स्ट्रांग रहती है, उस, उस फल में ये दिक्कत कर रही थी। क्योंकि सूर्य रेखा थी तो वो मेकअप कर रहा था, सूर्य लक भी होता है हथेली पर, तो वो कहीं ना कहीं आपको इज्जत मान सम्मान पैसा दे रहा होगा, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा होगा। फिर थर्टी सेवन के बाद आपकी फेट लाइन बहुत अच्छी बनी, फोर्टी टू के बाद ज़बरदस्त बन के आगे चली। अभी कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉपर्टी के भी अच्छे योग है, दो दो बन रहे हैं, तो प्रॉपर्टी वगैरह तो ये सडनली हो जाता है जीवन पर। और सूर्य रेखा प्रधान है तो व्यक्ति बहुत एक्यूरेट डेडिकेटेड कार्य को लेके और इनके कार्य का सम्मान भी इनको मिलता है। फिर इनकी बुद्ध रेखा, स्ट्रांग बुद्ध रेखा तो बिजनेस प्रोस्पेक्टस से अच्छी मानी जाएगी, ग्रेटर ट्रायंगल बनी हुई है तो पैसे बचाने वाली महिलाएं हैं और ऐसी महिलाएं अपने ऊपर ही खर्च करते हुए नजर आती हैं, फालतू के पैसे खर्च करते हुए नजर नहीं आती हैं। और ये बिजनेस प्रोस्पेक्टस तो काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। स्ट्रांग बुद्ध रेखा, एक तो आपकी मंगल क्षेत्र पर हल्का जा रही है, दूसरी आपकी अपना कुछ संस्थान स्टार्ट कर सकती हो या कुछ अपना बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट कर सकती हो, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। और आगे भी इनकी देखो तो ये कुछ बनी हुई इंडिकेशन प्रॉपर्टी वगैरह तो मिलने ही थे, वो तो आपको मिलेंगे ही। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं, हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।